Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। बेसिकली आज के इस वीडियो में एक मोस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज़ के ऊपर बात करेंगे, जिसमें कहा गया है कि यार बेसिकली ChatGPT की तरफ से कि ChatGPT का प्राइस प्रेडिक्शन है कि फरवरी में Shiba Inu की प्राइस एक सौ तीस परसेंट इंक्रीज हो सकती है। अब यहाँ पर बहुत बड़ी बात इसने कहती है क्योंकि फरवरी एक ऐसा मंथ है जिसमें काफ़ी एक्सपेक्टेशन है, हाल्विंग से पहले पहले ये मंथ काफ़ी बड़ा रोल प्ले कर सकता है। तो ऐसे में ChatGPT का अनुमान है कि एक सौ तीस परसेंट तक Shiba Inu बढ़ेगा। अब इसके पीछे हम कारण तलाशेंगे, साथ ही ऐसा कुछ हो सकता है या नहीं, मैं इसके ऊपर पूरा विश्लेषण कराऊंगा और आप लोगों को लास्ट में अपना ओपिनियन बताऊंगा। इसके अलावा आप क्या सोचते हैं अपने कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें, क्या एक सौ तीस परसेंट फरवरी में Shiba Inu बढ़ सकता है या नहीं, अपना ओपिनियन ज़रूर लिखना। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। देखिए यहाँ पर Shiba Inu का प्राइस प्रेडिक्शन कई एक्सपर्ट के द्वारा आए दिन लगाए जा रहे हैं, जिसमें अगर देखें तो अभी सुबह की वीडियो में मैंने बताया था, जिसमें कहा गया था कि एक मैगजीन के द्वारा एनालिटिक्स की Shiba Inu की प्राइस इलेवन चार जीरो के बाद हो जाएगी। इसके अलावा एक प्राइस यहाँ पर कहा गया था कि बेसिकली Shiba Inu जैसे ही बिटकॉइन यहाँ पर पचास हज़ार डॉलर को ब्रेक करेगा, Shiba Inu में एक बड़ी रैली आएगी और यहाँ से प्राइस एक जीरो किल कर देगी। तो ऐसे प्राइस प्रेडिक्शन फरवरी में कुछ ज़्यादा ही लग रहे हैं। आज की कंडीशन में देखें तो इतने ज़्यादा प्राइस प्रेडिक्शन अभी तक एक महीने के लिए कम लगाए गए थे, लेकिन जहाँ तक मैं थोड़ा रिसर्च मैंने किया है तो कुछ ज़्यादा ही यार इस बारे में बात चल रही है। तो क्या रियल है कि यार Shiba Inu फरवरी में बहुत तेज़ी से बढ़ सकता है? तो आइए पहले तो एक न्यूज़ है, इसको हम डिटेल में समझ लेते हैं, जिसमें कहा गया है कि एक सौ तीस परसेंट तक Shiba Inu बढ़ सकता है। देखिए ये कह रहा है कि यार आर्टिकल के अनुसार five point three three billion market cap के साथ दूसरा सबसे बड़ा Shiba Inu coin है और ये बड़े इस महीने फरवरी में बड़े ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। फरवरी में बाज़ार में सुधार की उम्मीदें हो रही है और ऐसे में साल भर के जो प्राइस है उसको ट्रैक करने के साथ अल्ट कॉइन में विशेष तेज़ी यहाँ पर देखने को मिलेगी। साथ ही आगे बताते हैं कि ऐसा क्यों होगा, इसके पीछे रीज़न बताते हैं कि फरवरी के पहले अगर आप देखेंगे तो बिटकॉइन की जो हाल्विंग है वो अप्रैल में है और मार्च महीना हाल्विंग के कारण ख़राब जाएगा। तो फरवरी एक ऐसा मंथ है जिसमें कहा गया है कि प्राइस प्रेडिक्शन बड़े हिट मारेगा, क्योंकि जितने भी होल्डर है वो फरवरी से <clears throat> इंतज़ार में, फरवरी एक महीना है उनके लिए फरवरी का, इसके बाद मार्च और अप्रैल में ज़्यादा कुछ वो मूवमेंट कर नहीं पाएंगे, मतलब एक तरीके से उनको साइलेंट बैठना पड़ेगा। तो वो चाहते हैं कि फरवरी का पूरा पूरा फ़ायदा उठाए और प्राइस को इतनी ज़्यादा हाई लिक्विडिटी लो लिक्विडिटी की तरफ धकेला जाए। तो ऐसे में यहाँ पर कहा गया है कि Shiba Inu की जो प्राइस है वो इसी का असर होगा इसी के कारण और प्राइस कई बार बहुत ज़्यादा ऊपर और नीचे होगी यहाँ से। तो यहाँ पर सीधा सा कहना इनका यह है कि जब जब बिटकॉइन के ऊपर हाई लिक्विडिटी आएगी तो बिटकॉइन पचास हज़ार के जो बैरियर है उसको यहाँ से ब्रेक कर सकता है, जैसा कि इसमें बताया गया है कौन सी इस न्यूज में। तो पचास हज़ार के बैरियर को ब्रेक कर सकता है, तो उसके बाद Shiba Inu में बड़ी रैली आएगी और एक सौ तीस परसेंट तक Shiba Inu बढ़ जाएगा। इसके अलावा वो एक और कहते हैं कि अगर ये ब्रेक लिक्विडिटी नीचे डाउन की तरफ जाती है तो पैंतीस हज़ार डॉलर तक भी शिबा बिटकॉइन पहुंच सकता है। तो फिर ये कहते हैं कि Shiba Inu पाँच जीरो के बाद नाइन के आसपास, नाइन जीरो के आसपास प्राइस रह सकती है निचले स्तर पर। तो इस तरह से मंदी की गिरावट के और ब्रेकआउट दोनों की यहाँ पर संभावित प्राइस प्रेडिक्शन बताया रहा है ChatGPT. तो कहने का मतलब यह है कि या तो प्राइस एक सौ तीस परसेंट इंक्रीज हो जाएगी ऊपर की दिशा में, या तो फिर ये पाँच जीरो के बाद वही नाइन जीरो के आसपास प्राइस रहेगी, यानी कि जो अभी एक्चुअल में प्राइस चल रही है ये वाली। इसके अलावा ये कहते हैं कि दो सौ डे ई एम ए के जो उत्क्रमण बिंदु है उसको भी मजबूत करने के लिए एक पैटर्न यहाँ पर बन रहा है। तो उस पैटर्न को देखते हुए यहाँ पर इस टाइप की प्राइस प्रेडिक्शन यहाँ पर बन रही है। और ChatGPT basically bullish breakout rally का बेसिकली ज़्यादा समर्थन कर रहा है। और फरवरी दो हज़ार चौबीस में ये यहाँ तक कह रहा है कि जो प्राइस है वो चार जीरो के बाद इक्कीस तक की प्राइस टच कर सकती है, जो कि एक बड़ी पंपिंग हम कह सकते हैं Shiba Inu में हाल्विंग से पहले पहले। अब सवाल आता है कि ये पॉसिबल है, ऐसा कुछ हो सकता है? तो जहाँ तक मैं कहूँ कि जितने भी आर्टिकल है और जितने भी न्यूज़ है वो तो यही कह रही है और एक्सपर्ट लोग भी कह रहे हैं कि यहाँ पर जो है प्राइस प्रेडिक्शन चेंज होगा और यहाँ पर जो एक बड़ी रैली आ सकती है। लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है यार, थोड़ा सा मैं इसके ऊपर शंकित शंकित हूँ। कारण क्या है, थोड़ा सा डाउट है मुझे, क्योंकि रीज़न ये है कि फरवरी अभी तक पाँच तारीख हो चुकी है, ऐसा कुछ मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। और इसके अलावा मार्च से तो हम उम्मीद करने से रहे क्योंकि हाल्विंग से पहले वाला महीना है, तो फरवरी में इतने बड़े हिट मारना मुश्किल है, क्योंकि ऐसे कई प्राइस प्रेडिक्शन इससे पहले भी लगे हैं इससे पहले भी लगे हैं। लेकिन कहा था कि बिटकॉइन का जो स्पॉट ई टी एफ आएगा उसके बाद Shiba Inu तेज़ी से बढ़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो जहाँ तक उम्मीद मुझे लग रही है Shiba Inu ऐसा कोई पंप दिखाएगा नहीं। और इसके पीछे जो थ्योरी बता रहे हैं वो बिटकॉइन का बता रहे हैं, क्योंकि डायरेक्ट तो चीज़ें बोल नहीं रहे, कुछ आर्टिकल बता रहे हैं कि बिटकॉइन के कारण ऐसा होगा। अब जब बिटकॉइन के कारण ऐसा होगा तो बिटकॉइन का दोनों टाइप का ये प्राइस प्रेडिक्शन बता रहा है, पचास हज़ार डॉलर और इधर पैंतीस हज़ार। तो ज़्यादातर चांस मुझे लग रहा है कि दोनों ही होगा, लेकिन बहुत कम समय के लिए, यानी कि कुछ घंटों के लिए ऊपर नीचे लिक्विडिटी हो सकती है और फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर तक बिटकॉइन जा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। क्योंकि मुझे लग रहा है बुल रन के लिए सब लोग ये हाल्विंग का वेट करेंगे कि हाल्विंग और निकल जाए, उसके बाद चीज़ें देखेंगे। अब यहाँ पर होगा क्या कि जो व्हील्स है वही थोड़ा बहुत यहाँ पर जो है मूवमेंट दिखा सकती है, बाकी जो नॉर्मल ट्रेडर है, छोटे ट्रेडर है, वो ऐसे रिस्क नहीं लेंगे कि हाल्विंग से पहले यहाँ पर बाइंग करें, क्योंकि उनको पता है कि हाल्विंग से पहले अगर बाइंग करी और उन लोगों ने अभी तो जैसे बयालीस पर तो वो बाइंग करेंगे नहीं, बिटकॉइन को बाइंग करेंगे फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर के ऊपर। अब उनको पता है कि इससे ऊपर कितनी जाएगी, इतने में तो हाल्विंग आ जाएगी, तो हाल्विंग में हो सकता है प्राइस चालीस से नीचे चली जाए, चालीस हज़ार डॉलर, तो वो इतना बड़ा रिस्क नहीं लेंगे। वो वेट करेंगे कि यार हाल्विंग के बाद अगर बुल रन आया तो वो फिर रेगुलर पूरे साल भर चलता रहेगा, कुछ महीनों तक लंबा खींचेगा, आ, मतलब लॉन्ग टर्म के हिसाब से, तो उस हिसाब से वो रिस्क लेंगे। लेकिन यहाँ पर पंद्रह दिन या बीस दिन या पच्चीस दिन तो बचे फरवरी को, पच्चीस दिन में या बीस दिन में इतना बड़ा रिस्क नहीं लेंगे। तो मुझे नहीं लगता कि एक सौ तीस परसेंट तक Shiba Inu यहाँ से पंप हो सकता है, क्योंकि Shiba Inu की जो प्राइस प्रेडिक्शन बता रहा है वो बिटकॉइन के कारण बता रहा है। जब बिटकॉइन के साथ ऐसी कंडीशन फंस रही है तो मुझे नहीं लगता कि Shiba Inu इतना पंप कर सकता है। ठीक है, ये मेरा पर्सनल राय है, मैं कोई क्रिप्टो एडवाइज़र नहीं हूँ, मेरी पर्सनल राय है, आप इत्तेफाक रख सकते हैं मेरी बात से। तो आप क्या सोचते हैं इसको कमेंट्स में ज़रूर लिखा करो, ताकि हमें मालूम पड़ सके कि हाँ कम्युनिटी के बीच क्या चल रहा है माहौल। ठीक है, आपको लगता है एक सौ तीस परसेंट तक मार्केट बढ़ेगा फरवरी में ही, फरवरी में? मुझे तो नहीं लगता, बाकी आप लोग अपना ओपिनियन ज़रूर देना। इसके अलावा कई प्राइस प्रेडिक्शन बता रहे हैं, जहां पर एक चीज़ और गौर करोगे, जहां पर बताया गया था कि ऐसे छियासठ परसेंट ऐसे होल्डर है जिनको अभी भी लॉस का सामना करना पड़ रहा है, यानी कि Shiba Inu में अभी भी वो लॉस में है, क्योंकि उनकी जो प्राइस बाइंग है वो एक जीरो किल होने के बाद बाइंग करी है लगभग ज़्यादातर लोगों ने, एक लाख से भी ज़्यादा ऐसे अकाउंट हैं, तो वो लोग यहाँ पर नई एंट्रियों में लेंगे नहीं। तो यहाँ पर व्हील्स ही कुछ थोड़ा बहुत लिक्विडिटी को हाई लो करेगी, और व्हील्स का मुझे कोई भरोसा नहीं होता यार, व्हील्स किस करवट बैठे और कब मार्केट को गिरा दे कब उठा दे, किसी को कुछ पता नहीं रहता है। तो आम यूज़र यहाँ पर आएंगे तब जाके ही कुछ चीज़ें सुधर सकती है। इन सब के बीच यार जो एक न्यूज़ देखेंगे वो है इथेरियम को लेकर। इथेरियम का स्पॉट ई टी एफ का जो अप्रूवल है वो तीन मई के आसपास मिलने के आसार है। अब उसके बाद क्या होगा कि अप्रैल में इधर बिटकॉइन के हाल्विंग आ जाएगी और स्पॉट ई टी एफ मई तेईस में अप्रूवल के ऊपर जाएगी बात। तो हो सकता है निन्यानवे परसेंट यही चांस है कि जो बिटकॉइन इथेरियम को स्पॉट ई टी एफ का अप्रूवल मिल जाए। तो ऐसे में कहा गया है कि इसकी प्राइस चार हज़ार डॉलर को हिट कर सकती है। अब अगर ऐसा होता है तो ये एक अच्छी शुरुआत रहेगी कि इधर बिटकॉइन का एक बड़ा रोल, इधर इथेरियम का रोल, इधर बुल रन का चौबीस का असर, इधर हाल्विंग के बाद की स्थिति, तो सब चीज़ें बुल रन को एक रन दे सकती है और एक अच्छा बुल रन यहाँ से आ सकता है। बट उससे पहले तो थोड़े आसार कम है।
तो यही था यार इस वीडियो में। I hope आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई होगी। आप लोग भी इस टाइप की चीज़ें हैं तो थोड़ा सा रिसर्च अपने बेस पर करें, उसके बाद ही डिसीजन लें। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपना कमेंट्स लिखना, मैंने जो बोला उससे आप सही मानते हो नहीं। नमस्कार।